महादेव, मैं साधना पांडे मार्गदर्शन पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, जिसका हम बहुत समय से इंतज़ार कर रहे थे, वो समय, वो घड़ी अब काफ़ी नज़दीक आ पहुँची है। हम सभी जो है अपने अपने पूजा पाठ में भोलेनाथ को प्रसन्न करने की पूरी पूरी कोशिश कर रहे हैं और भगवान भोलेनाथ की हम सब पे कृपा बनी रहे, ऐसी मैं कामना करती हूँ। तो दोस्तों, अब जानेंगे कि आज के दिन यानी 11 मार्च को पूजा कब करना है। देखिए, एक चीज़ मैं बता दूं आपको कि शास्त्र के अनुसार शुभ मुहूर्त में पूजा करने का बड़ा विशेष महत्व है। तो अगर आप चारों पहर में रात्रि के समय पूजा करते हैं तो चारों पहर की वीडियो जो है चैनल पे पहले ही अपलोड हो चुकी है, आप वहां से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब इस चैनल पे आप जानेंगे कि जो लोग एक पहर की पूजा करते हैं, निशीथ काल में जो लोग पूजा करते हैं, या फिर जो लोग मंदिर जा कर के अभिषेक और पूजन करते हैं, यानी घर पे वो पूजा नहीं करते हैं, मंदिर जा कर के सिर्फ अभिषेक करते हैं, तो वो लोग कब करेंगे, उनका समय क्या है। तो सबसे पहले तो ये देखिए कि जो शिवरात्रि का त्यौहार है वो लोग वो हम लोग कब मनाएंगे, कब से ये तिथि लग रही है, शुरू कब से हो रही है। तो देखिए, चतुर्दशी तिथि जो है वो शुरू हो रही है ग्यारह मार्च को गुरुवार दोपहर दो बजकर उनतालीस मिनट पे। तो अब आपके मन में एक विचार आ रहा होगा, प्रायः मैं भी कहती हूँ कि जब कोई भी त्यौहार हम मनाते हैं तो उदया तिथि, उदया तिथि का अर्थ होता है कि जो सूर्य उदय के समय जो तिथि होती है उसमें कोई त्यौहार मनाना काफ़ी श्रेष्ठ हो रहा है। परंतु इस बार की उदया तिथि जो है वह 12 मार्च को पड़ रही है, परंतु शिवरात्रि में रात्रि की पूजा का विशेष महत्व है, तो इसलिए 12 को शिवरात्रि न मना करके हम लोग 11 मार्च को ही शिवरात्रि का पर्व मनाएंगे। तो ये बात आपकी बिल्कुल आपको निश्चिंत हो जाइए कि 11 मार्च को ही शिवरात्रि रहेगी। अब देखिए पूजा का समय क्या है। तो दोस्तों, पूजा का जो समय है वह निशीथ काल, यानी कि रात्रि में जो लोग निशीथ काल में पूजा करते हैं वो लोग बारह बजकर के छः मिनट से निशीथ काल की पूजा शुरू करेंगे और बारह बजकर पचपन मिनट तक जो है ये पूजा, मतलब इनका शुभ मुहूर्त है। अब ये मत आप समझिए कि बारह बज के छः मिनट पर अगर आपने ये पूजा शुरू नहीं किया, अरे सॉरी, आप बारह बजकर पचपन मिनट तक आपने ये पूजा समाप्त नहीं की तो आपकी पूजा पूर्ण नहीं होगी। दोस्तों, ये जो अवधि काल है यानी कि बारह बजकर छः मिनट से बारह बजकर पचपन मिनट का ये जो समय है, इस समय में आप अपने निशीथ काल की पूजा शुरू कर सकते हैं। अब ये पूजा मंत्र जप आप जितने देर कर सकें वो आपके ऊपर है। दूसरी चीज़ है दोस्तों कि अगर कोई व्यक्ति जो है, चाहे स्त्री है या पुरुष है, वो घर में पूजन नहीं करते हैं, वो मंदिर जाकर पूजा और अभिषेक करना चाहते हैं, तो ऐसे में वो कब करें? तो देखिए, उसके लिए सबसे जो शुभ समय है, जैसा कि मैंने बताया कि शिवरात्रि यानी चतुर्दशी तिथि जो है वह ग्यारह मार्च को दोपहर दो बजकर उनतालीस मिनट से लग रही है। तो यानी आपकी जो शाम के समय जो है भगवान भोलेनाथ का अभिषेक कर सकते हैं पाँच बजे छः बजे के करीब। और ये मुहूर्त जो है भगवान भोलेनाथ को विशेष प्रिय भी होता है और प्रदोष काल भी कहा जाता है। तो इस समय आप मंदिर जाएं, अभिषेक करें, पूजन करें, क्योंकि चतुर्दशी तिथि जो है वह दो बजे के बाद लग रही है। तो इस बात को आपको समझना बहुत ज़रूरी है।
एक चीज़ और बता दूं दोस्तों कि जो लोग व्रत होंगे, व्रत का पारण भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यानी व्रत तभी पूर्ण होता है जब आप उसका पारण पारण बहुत अच्छी प्रकार से कर पाते हैं। और पारण की मैं विधि, जो पूरी विधि होती है वो मैं अब वीडियो जो है इसके चैनल पे इसके बाद जो है अपलोड करूंगी, वो देखना आप ना भूलें, क्योंकि देखिए व्रत का जो संपूर्ण फल होता है वो आपके पारण में ही निहित होता है। और अगर आपने अच्छी प्रकार पारण नहीं किया तो मानिए कि आपका किया हुआ व्रत जो है वह क्षीण हो जाता है, क्षय हो जाता है उसका पुण्य। तो वो वीडियो जो है आपको देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि तभी जा कर के कोई भी व्रत हो आपको उसका पुण्य जो है प्राप्त होता है। तो पारण का जो शिवरात्रि के पारण का शुभ मुहूर्त है वो है शुक्रवार की सुबह, यानी कि बारह तारीख की सुबह छः बज कर के और चौंतीस मिनट से दोपहर तीन बजकर दो मिनट तक। तो इस बीच आप अपना पारण कर सकते हैं। अब ये पारण अगर आप निर्जला व्रत रहेंगे तो आप जल पी करके करेंगे, और अगर आप फलाहार लेकर के करें व्रत रहे हैं तो फिर आप अनाज खा करके अपना व्रत जो है वह तोड़ेंगे। तो दोस्तों पारण का जो है यही एक बात होती है कि जिन चीज़ से आप व्रत रखे हैं उसके उससे अलग कुछ खा करके आप अपना पारण करेंगे। तो पारण पे जो संपूर्ण विधि है, संपूर्ण जानकारी है वो नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलेगी। और उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको बहुत पसंद आएगी। मिलती हूँ इसी तरह की वीडियो के साथ। धन्यवाद।